हलो फ्रेंज वेलकम बैक टू मैं चैनल लीगल हेल्पिन हिंदे दोस्तों कभी कभी लोगों का ऐसा भी कोशन होता है कि अगर हमें किसी जज के खिलाफ कोई कम्प्लेंड करनी है तो वो हम कैसे कर सकते हैं क्या इंडिया में ऐसा होना पॉसिबल है क्या किसी भी जज के खिलाफ कोई कम्प्लेंड करी जा सकती है या फिर नहीं तो दोस्तों इंडिया के सिस्टम में जब भी हमें कोई कम्प्लेंड करनी होती है चाहे वो पुलिस के खिलाफ हो किसी वेक्ति के खिलाफ हो या कोई फैमिली मैटर है किसी भी तरह का कोई भी मैटर है तो जो उसका आखरी डिसीजन होता है या फाइनल डिसीजन के लिए हमें कोट में जाना पड़ता है कोट का डिसीजन ही आखरी डिसीजन होता है हर हाल में तो जब ऐसा हो जाए कि कोट का डिसीजन ही आखरी डिसीजन है तो फिर जो कोट में डिसीजन देता है यानि कि जो जजमेंड या ओर्डर पास करता है वो जज होता है और मजिस्ट्रेट या फ कहता है कि आखरी decision judge का होगा जब judge के खिलाव कोई complaint है तो हम उसके लिए कहां जा सकते हैं तो आज यह वीडियो इसी टॉपिक पर है कि हम किसी भी judge के खिलाव किस तरह से शिकायत कर सकते हैं और वह शिकायत किस basis पर हो सकती हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि किसी भी जज की कंप्लेंट कब और क्यूं करी जा सकती है अगर सपोज आपको किसी जज के द्वारा दिया गया कोई जज्जमेंट पसंद नहीं आता आपको लगता है कि वह जज्ज क्या सब्सेंट सेधिक्स में जाकर अंप उसके लिए सकते हैं सवाल उड़ता है कि यसी कौंसी वात हो सकती हैं जिसके बाद आप किसी जज की शिकायत कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि किसी judge का behavior आपके लिए बहुत ही ज़्यादा root था बहुत ही abusive था तो आप उस judge की complain कर सकते हैं Throughout the hearing when you feel कि judge का behavior आपके लिए बहुत ही hostile था यानि कि पूरी सुनवाई के दौरान आपको ऐसा महसूस कराया गया उस judge के द्वारा कि वो आपका जैसे कोई enemy है आपको बिलकुल सुना नहीं गया आपके लिए बहुत ही enemy जैसा behavior अपनाया गया गंदी language और उनकी जो body language है वो आपके लिए सही नहीं थी तो आप ऐसी condition में ये step उठा सकते हैं या फिर आपको ऐसा लगे कि जब आप अपनी बाते कह रहे थे तो judge ने आपको नहीं सुना वो sleepy थे वो सो रहे थे या फिर वो जमभाई ले रहे थे उन्होंने आपकी बातों को फिलकुल भी गौर नहीं किया तो इस तरह से आप किसी भी judge की complain कर सकते हैं उनके आचरन को लेकर उनकी भाशा को लेकर या फिर उनके body language को लेकर तो अब बात आती है कि उनके शिकायत हम कहां पर कर सकते हैं उनकी शिकायत को हम subordinate judiciary में कर सकते हैं आप court के judges के registrar को या फिर जिला प्रशाचनिक नियाधिस को आप अपनी complaint भेज सकते हैं लेकिन अगर वो हाई court के judge हैं तो आप उनकी शिकायत CJ यानि की Chief Justice के पास कर सकते हैं लेकिन अगर वो judge Supreme Court के हैं तो आप उनकी शिकायत को CGI यानि की Chief Justice of India के पास करेंगे और इसी तरह से Chief Justice of High Court के शिकायत करती हो तो उसके शिकायत भी आप CGI के पास ही करेंगे यानि की Chief Justice of India के पास करेंगे Department of Justice की कुछ guidelines हैं जिसे हम short form में DOJ भी कहते हैं DOJ के पास ऐसी बहुत सी शिकायते आती हैं जो की online या फिर email के थुरू उन्हें प्राप्त होती हैं सिर्फ इतना ही नहीं जो DOJ होते हैं उनके पास राष्टेपती सची वाले उपराष्टेपती सची वाले इसके अलावा PMO के office से भी बहुत सारी complaint online या फिर email के थुरू मिलती हैं और वो शिकायते जिस भी तरह की जिस भी category की होती हैं उसी department में refer कर दी जाती हैं उनको उसी department के लोग handle करते हैं इसके अलावा जो भी शिकायते judiciary से related होती हैं वो supreme court के secretary general के पास refer कर दी जाती हैं और या फिर council high court registrar general के पास further appropriate action के लिए भेज दी जाती हैं लेकिन अगर court के फैसलों के खिलाफ कोई complaint आती है तो उनको शिकायत की तरह handle नहीं किया जाता उन लोगों को rule के according ही council दी जाती हैं उनको सलाह दी जाती हैं और supreme court के judges के खिलाफ जो भी शिकायत होती है वो chief justice of India को refer कर दी जाती है और शिकायत करने वाला इसके बारे में उसी department से सारी जानकारी भी प्राप्त कर सकता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि किस तरह से आप judges के खिलाफ शिकायते दर्ज कर सकते हैं और कहां पर दर्ज कर सकते हैं उसके लिए कौन-कौन से reason हो सकते हैं आपको यह information अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे like और share जरूर करेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में all notification बटन को on रखे ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूं आप उससे update होते रहें